नमस्कार, जय हिंद मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल bheema chitra पर। स्वागत है हर भाई, हर स्टूडेंट का, हर बहन का जो इस स्टडी प्लेटफॉर्म से जुड़े हैं और जो नहीं भी जुड़े हैं उनका भी स्वागत है। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। आपके लिए पचास पचास क्वेश्चनों का जो टॉपिक जा रहा है, जो पार्ट जा रहा है, वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक और इन सभी क्वेश्चनों का लाभ उठाते रहिए ताकि आपके एग्ज़ाम में जितने भी क्वेश्चन हों ज़्यादा से ज़्यादा यहीं से मिलें और आप अपने क्वेश्चन का सफल बना सकें, अपने एग्ज़ाम को सफल बना सकें। तो चलिए आज का जो सेशन है शुरू करते हैं। आपके डेस्कटॉप पर क्वेश्चन आ चुका है। आपके डेस्कटॉप पर पहला क्वेश्चन है, वह कौन सी अवस्था है जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ कर देता है? तो भैया वो क्या है? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है जो सात से ग्यारह वर्ष होता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वह कौन सी जगह है जहां बच्चे संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित करते हैं, सीखते हैं? तो आपका खेल का मैदान नहीं है बल्कि आपका विद्यालय एवं कक्षा भी या कुछ बच्चे कुछ भाई जो है खेल का मैदान बता देते हैं, वो गलत है। तो बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किस विद्वान को जाता है? भैया ये जो बात है ये जीन पियाजे महोदय ने बताया था, तो इसलिए इसका श्रेय आपका जीन पियाजे पर जाता है। आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए किसके प्रति सचेत होना चाहिए? तो आकलन को जो है उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए शैक्षिक और सह शैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थी के सीखने के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विविध तरीकों का प्रयोग करना चाहिए। चलिए नेक्स्ट आपका है कि शिशु अपने एवं अपने संसार के बारे में अधिकांश बातें खेल के माध्यम से सीखता है, या किस विद्वान का, किस मनोवैज्ञानिक का कथन है? तो भैया ये आपके स्ट्रिंग महोदय ने बताया था। किसका कथन है? स्ट्रिंग महोदय का है। चलिए विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किसने दिया था? तो यह विचार जो है भैया निरंतरता के सिद्धांत के अंतर्गत आता है, अर्थात निरंतरता के सिद्धांत का है। आपका नेक्स्ट है, बच्चे की बौद्धिक विकास की जो चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान है किस विद्वान द्वारा की गई थी? तो आपके जीन पियाजे के द्वारा की गई थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवार एक साधन है। तो परिवार जो एक साधन है वो किसका साधन है? तो परिवार एक अनौपचारिक शिक्षा का साधन है। किसका साधन है भैया? अनौपचारिक शिक्षा का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि एक शिक्षक जो है विद्यार्थी में सामाजिक मूल्यों को विकसित किस तरह से कर सकता है? तो भैया एक जो विद्यार्थी है उस विद्यार्थी को एक शिक्षक आदर्श रूप से बर्ताव कर विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है। ये होता है सिस्टम शिक्षित उसे बनाने के लिए, उसका विकास करने के लिए। नेक्स्ट आपका है कि शिक्षा का बर्ताव किस तरह से होना चाहिए? तो शिक्षा का जो बर्ताव है वो भैया किस तरह होना चाहिए? एक आदर्शवादी रूप में होना चाहिए।
नेक्स्ट है, किस अवस्था में बच्चे अपनी समकक्षीय मतलब वर्ग के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं, यानी कि अपने क्लासमेटों का जो है सक्रिय सदस्य बन जाते हैं, तो भैया वो किशोरावस्था होता है। इसमें बच्चे अपने समकक्षों का जो है सक्रिय सदस्य बन जाते हैं। प्राथमिक शिक्षक के लिए बाल मनोविज्ञान का जो है ज्ञान क्यों आवश्यक है? तो क्योंकि जब आप शिक्षकों को बाल मनोविज्ञान का ज्ञान होगा तो बच्चों के व्यवहार के बारे में समझने में सहायता प्रदान करेंगे या फिर उनको समझ सकेंगे। नेक्स्ट आपका बुनियादी स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना क्यों बेहतर होता है? क्योंकि मातृभाषा में शिक्षा देने से प्राकृतिक वातावरण में बच्चों को सीखने से सहायता मिलती है और उन्हें सीखने में काफ़ी मदद मिलती है और वो अच्छे से सीख पाते हैं। खिलौने की आयु कही जाती है तो खिलौने की जो आयु होती है वो पूर्व बाल्यावस्था को कही जाती है। आपका नेक्स्ट है, जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका भंडारण गृह कौन सा होता है? तो भैया उनका भंडारण गृह जो है इदम में होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, छात्र केंद्रित शिक्षण का अधिगम का आशय किससे है? तो भैया छात्र केंद्रित शिक्षण का आशय जो है प्रत्येक छात्र से है, ठीक है, ये आवश्यक है, ठीक है। चलिए, शिक्षक की खेल विधि का अर्थ क्या होता है? तो खेल क्रियाओं के द्वारा शिक्षा का अर्जन करना ये चीज़ होता है। प्रयोजन ने किसे जन्म दिया है? आपका प्रयोजनवाद जो है किसको जन्म दिया है? तो ये प्रोजेक्ट विधि को जन्म दिया है। नेक्स्ट आपका है कि शिक्षा में प्रयोजनवाद की जो विचारधारा के प्रवर्तक हैं कौन हैं? तो ये आपके विलियम जेम्स हैं, इन्होंने ही प्रयोजनवाद का विचार प्रकट किया था। बच्चों के लिए सबसे उत्तम शिक्षक वह है जो स्वयं बालक जैसे हो, और यह कथन किसका है? तो यह कथन मेंकेंस जी का है। किसका भैया? मेंकेन का है। और शिक्षक आचार संहिता क्या है? तो यानी कि शिक्षक के मानक व्यवहारों को जो है सूचक पुस्तिका है, यही आपका क्या है? शिक्षक आचार संहिता है। शिक्षकों की योग्यता एवं प्रयासों और उनके व्यवहार का सही मूल्यांकन किसके द्वारा किया जा सकता है? तो ये आपका भैया उसके छात्रों के द्वारा किया जा सकता है। नेक्स्ट है आपका छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न किसके द्वारा किया जा सकता है? तो भैया तर्क संगत, ठीक है, विचारों के प्रस्तुतिकरण द्वारा किया जा सकता है। सामाजिक समायोजन का कठिन काल जो है किसे कहा जाता है? तो ये आपका पूर्व किशोरावस्था को, जो कि लड़कियों एवं लड़कों दोनों के संदर्भ में यही बात लागू होती है। नेक्स्ट आपका छात्रों का विश्वास प्राप्त करने हेतु शिक्षक को उनके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए? भैया मित्रवत व्यवहार करना चाहिए, मित्र के जैसा व्यवहार करना चाहिए, तभी जो है टीचर और बच्चों में जो है रिलेशन अच्छा होगा और शिक्षक की जो प्रक्रिया है, जो शिक्षण कार्य है, वो अच्छे से चल पाएगा। नेक्स्ट आपका एक अध्यापक की दृष्टि में कौन सा जो है कथन सर्वोत्तम होता है? तो प्रत्येक बच्चा सीख सकता है या प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, उसमें क्षमता होती है, बस ज़रूरत होती है उस क्षमता को निखारने की।
शैशवावस्था की मुख्य विशेषता नहीं है, तो जिन जो चिंतन प्रक्रिया होती है ये नहीं है, इस अवस्था में बच्चे चिंतन नहीं करते हैं। चलिए मैकडूगल के अनुसार जो है मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा का संबंध संवेग कौन सा है? तो भैया आश्चर्य होता है, और मैकडूगल ने ही बताया है कि मूल प्रवृत्ति कितनी होती है, चौदह होती है। कितनी होती है भैया? चौदह होती है। किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एवं सतत धीमी प्रक्रिया है? तो ये आपके हरलाक महोदय ने बताया है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया है। चलिए 80 नंबर का क्वेश्चन है, लॉरेंस कोहलबर्ग विकास के क्षेत्र में शोध के लिए जाने जाते हैं, तो किस शोध के लिए जाने जाते हैं भैया? नैतिक विकास का जो शोध है इसी के बारे में वो जाने जाते हैं। चलिए बिग व हैट और आपका यहाँ स्पेस है, यहाँ भरना है, तो की विशेषता को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है परिवर्तन, और परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है। तो यहाँ क्या भरना है? यहाँ भैया किशोरावस्था भरना है। बिग और हैट ने बताया कि किशोरावस्था की विशेषता को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है जो कि नाम उसका है परिवर्तन। परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है, यानी कि किशोरावस्था में ये सब चीज़ परिवर्तित होती रहती हैं। यहाँ पर आपको किशोरावस्था भरना है। चलिए व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से भिन्न होते हैं, यहाँ किस प्रकार भिन्न होते हैं? तो जो व्यक्तिगत और शिक्षार्थी एक दूसरे से विकास की दर से भिन्न होते हैं, यानी कि विकास जो होता है हर व्यक्ति में, हर प्राणी में अलग-अलग होता है, एक समान नहीं होता है। विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किसका है? तो भैया यह विचार निरंतरता के सिद्धांत का है। निरंतरता के सिद्धांत में ये चीज़ बताई गई है। निचली कक्षाओं में खेल पद्धति मूल रूप से आधारित होती है, तो जो निचली कक्षा में खेल पद्धति है वो विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित होती है। बालक का विकास का परिणाम होता है तो वंशाक्रम और वातावरण के कारण जो है बालक का विकास अच्छे से होता है, यानी कि वो विकास जो होता है वो वंशानुक्रम और वातावरण पर डिपेंड करता है कि उसका वातावरण कैसा है, उसकी विकास दर किस प्रकार होगी। चलिए विद्यार्थी में सामाजिक विकास विकसित करने हेतु एक अध्यापक को चाहिए कि वह जाने, तो अध्यापक को क्या जानना चाहिए? तो अध्यापक को विद्यार्थियों के सभी पक्षों के बारे में जानना चाहिए, उसके हाव भाव को पहचानना चाहिए। चलिए शरीर के आकार पर बुद्धि जो वृद्धि होती है, क्योंकि क्यों होती है? तो भैया शारीरिक आकार पर जो वृद्धि होती है वो शारीरिक और गत्यात्मक विकास की दृष्टि से होती है। चलिए शारीरिक विकास का क्षेत्र होता है, तो जो शारीरिक विकास का क्षेत्र होता है उसको हम स्नायु मंडल कहते हैं।
और बाल्यावस्था होती है तो बाल्यावस्था जो है बारह वर्ष तक होती है। नेक्स्ट है आपका कि विकास में वृद्धि से तात्पर्य क्या है? तो विकास में जो वृद्धि है भैया वो आकार, सोच, समझ, कौशलों में होती है, ये चीज़ इसका मतलब होता है। और बाल विकास जो होता है उसका सही क्रम क्या है? तो बाल्यावस्था, किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था, यही इसका सही क्रम होता है। विकास शुरू होता है तो विकास जो है प्रसव से ही शुरू हो जाता है, यानी कि जब भ्रूण का विकास होता है तभी से विकास शुरू हो जाता है। और वृद्धि एवं विकास में क्या संबंध होता है भैया? ये दोनों एक दूसरे के पूरक होते हैं, ठीक है, एक दूसरे से लगे हुए होते हैं, एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। परिपक्वता का संबंध किससे होता है? तो विकास से। जब किसी चीज़ में आप परिपक्व हो जाते हैं तो ये समझ लीजिए आपका वो चीज़ विकसित हो गया, आपका विकास हो गया। बुद्धि एवं विकास का मुख्य सिद्धांत क्या होता है? तो व्यक्तिक अंतर का सिद्धांत ही बुद्धि विकास का सिद्धांत कहलाता है। किशोरावस्था की अवधि कितनी होती है? तो बारह से उन्नीस वर्ष, कहीं कहीं आपको बारह से अट्ठारह वर्ष मिलेंगे। विकास कैसा परिवर्तन है? भैया विकास एक गुणात्मक परिवर्तन है। और नेक्स्ट है आपका कि जो वृद्धि का संबंध किससे है? तो आकार एवं भार से होता है। जाहिर सी बात, आप जब किसी चीज़ की वृद्धि होगी तो या तो उसका वजन बढ़ेगा या तो वो लंबा होगा, उसके आकार में परिवर्तन होता है। किस आयु में मानसिक विकास अपनी उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है? तो भैया पंद्रह से बीस वर्ष होता है। इस सेशन का आखिरी क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, किशोर अवस्था में सामाजिक विकास पर जिसका प्रभाव नहीं पड़ता वह निम्न में से कौन सी होती है? तो भैया असुरक्षा होती है, यानी कि ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार सेशन यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसी लग रही है अपनी राय ज़रूर दें। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। सभी मित्रों का दिन शुभ हो। धन्यवाद।